सो गाइस यहाँ पे हम अनबॉक्स करना चाह रहे हैं ओप्पो का ए चौवन मोबाइल जो कि अभी लेटेस्ट वर्जन है। तो यहाँ पे इसको जल्दी से मैं निकाल लेता हूँ और इसको डिब्बों को निकाल दिया है मैंने और इसको देख सकते हैं यहाँ पे ओप्पो का ए चौवन फ़ोन जो कि ब्लैक कलर है। तो देख सकते हैं आप लोग ये इस टाइप का। तो यहाँ पे ये मैंने निकाल लिया है। उसके बाद मैं इसको बात को ओपन करके दिखाऊंगा आप लोगों को। तो इसको एक साइड हम यहाँ पे रखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे आप लोग यहाँ पे एक ये रेफर है और यहाँ पे ये चार्जिंग है, ठीक है। और चार्जिंग के बाद आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं जो इसका चार्जिंग है वो टाइप सी है और इसका चार्जिंग ये है, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो काफ़ी फास्ट चार्जिंग है। ये आपके चार्जिंग को, मोबाइल को एक से एक घंटे एक घंटे बीस मिनट में फुल चार्ज एकदम कर देगा, ठीक है। ओके, बाकी इसमें जो कवर वगैरह है वो तो आती है जो कि वाइट था, जो कि मैं आप लोगों को दिखा दूँगा अभी, ठीक है। तो ये मैंने फ़ोन ऑन कर लिया है, इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है ऑन होने में स्टार्टिंग में, ठीक है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस होगा, इसको करते हैं हम नेक्स्ट, फिर यहाँ से नेक्स्ट करते हैं, फिर यहाँ से स्किप करते हैं। तो कुछ इस टाइप का जो इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसको आप लोग बाईपास कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आप लोगों को कैमरा चला करके दिखा देता हूँ इसका कैमरा कैसा है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कैमरा तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। बैक कैमरा और इसका टेस्ट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं बैक कैमरा भी मुझे इसका काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला, जो कि नॉर्मल मोबाइल में मतलब पंद्रह हज़ार से सोलह हज़ार रुपये तक का इस टाइम के रेट में फ़ोन है। सोलह हज़ार, पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का इस टाइम ये ऑनलाइन है, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो काफ़ी फास्ट फ़ोन चल रहा है, अच्छा है इतने प्राइस में, ठीक है। तो इस साइड देखेंगे तो आप लोगों को फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिलेगा, ऊपर की साइड में कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। इस साइड में आपको सिम स्लॉट और माइनस और प्लस और यहाँ पे देख सकते हैं हेडफोन जैक नीचे की साइड में, बाकी कुछ इस टाइप।
सो उम्मीद करता हूँ गाइस आप लोगों को वीडियो पसंद आई है। पसंद आई तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। और आप लोगों का कोई भी सवाल सुझाव है तो कमेंट में जरूर से बता दीजिएगा। सो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगले एपिसोड के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।